नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आज NewsClick में इस खास पेशकश में हम बात करेंगे एक ऐसी किताब के बारे में जिस पर चर्चा क्यों जरूरी है, इसको बताने के लिए खुद लेखिका मौजूद हैं और लेखिका के साथ-साथ एक ऐसी नारीवादी चिंतक मौजूद हैं जो इस किताब की पूरी प्रक्रिया से लंबे समय से जुड़ी हुई हैं। इस किताब का नाम अपने आप में बहुत दिलचस्प है। 427 पन्नों की यह किताब है। इस किताब में लैंड है यानी ज़मीन है, गन यानी बंदूक है, caste यानी जाति है और निश्चित तौर पर women महिला है। इसके नाम से ही बहुत साफ है कि यह किताब किसके बारे में है, लेकिन नाम जितना बताता है उससे बहुत अधिक गीता रामस्वामी की यह किताब अपने आप में कहती है 30 सालों की दास्तान। इन 30 सालों में खुद लेखिका की जो जर्नी है, जो यात्रा है, वह किन किन पहलुओं से टकराती है, वहां जमीन कहाँ आती है, वहां बंदूक कहाँ आती है, वहां जाति का सवाल कहाँ है, वहां नक्सलवाद का सवाल कहाँ है, और सबसे बड़ा सवाल महिला का सवाल। पितृसत्ता से टकराती महिला अपने आंदोलन से जब सवाल पूछती है, महिला जब नारीवादी आंदोलन से सवाल पूछती है, अपनों से सवाल पूछती है, तब यह किताब जो नवयाना से आई है बहुत अहम दस्तावेज होती है। 30 सालों की कहानी। इस कहानी में गीता खुद मौजूद हैं, इस कहानी में गीता के साथ-साथ जो लोग चले वे मौजूद हैं, पूरा आंदोलन मौजूद है, आंदोलन से उठे सवाल मौजूद हैं। और इस किताब पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़ी हैं उर्वशी, urvashi bhutalia, जो बहुत अहम नारीवादी चिंतक हैं, लेखिका हैं, बहुत अहम काम इन्होंने तमाम भाषाओं में किया है और जुबान प्रकाशन से जुड़ी हैं, उसे निकाल रही हैं लंबे समय से। उर्वशी, आपका NewsClick में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
और गीता, गीता रामस्वामी, जिनकी पहली, मेरे लिए जो पहली किताब थी, बहुत लंबे समय से गीता लिख रही हैं, हैदराबाद बुक ट्रस्ट चलाती हैं, हैदराबाद में रहती हैं और तकरीबन 400 से अधिक किताबें इनका प्रकाशन ला चुका है। लेकिन इंडिया स्टिंकिंग जो इनकी किताब, वह भी नवयाना से आई थी 2005 में। उसने एक अलग ढंग की दास्तान दुनिया के सामने, देश के सामने रखी थी। मैला ढोने के बचबचाते यथार्थ से रूबरू होती उनकी वो किताब थी। गीता, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और एक चीज मैं बोलकर उर्वशी जी से आग्रह करूंगी कि वह बातचीत को आगे बढ़ाएं। यह किताब क्यों जरूरी है हिंदी के पाठकों के लिए, या यूं कहिए भारत के पाठकों के लिए किताब क्यों जरूरी है?
मेरा मानना है यह किताब एक अहम दस्तावेज है। यह वह दस्तावेज है जिसके बारे में बातचीत या तो बहुत ही वैचारिक स्तर पे हुई है या फिर जब बातचीत हुई है तो बहुत ही इंडिविजुअल लेवल पर हुई है। जो पिछले 30 साल इसमें कवर किए गए हैं, 92 95 तक की यात्रा है इसमें। उस दौरान जो नक्सलवादी movement से इनका जुड़ाव हुआ, उससे जो सवाल उठे, उसके बारे में बातचीत ऐसा नहीं कि नहीं है, लेकिन बतौर एक महिला और उसमें भी एक सो कॉल्ड डोमिनेंट caste में जन्मी महिला, एक ब्राह्मण परिवार में जन्मी महिला जब जुड़ती है इस आंदोलन से, जब जुड़ती है जाति के सवाल से, तो मेरे लिए जो बहुत करीब बात थी, जो दिल को छूने वाली प्रक्रिया इस किताब से मुझे सीखने को मिली कि किस तरह से एक महिला अपने को डीकास्ट करती है, अपनी जाति को छोड़ना, जो जाति का एक गठरी हम सबके दिल दिमाग में है, हमें पैदा होने के साथ ही जो जाति मिलती है, उस जाति से आप कैसे मुक्त होते हैं, जो वर्ग क्लास का सवाल है उससे कैसे हम टकराते हैं। फिर यहाँ पर गीता बड़े पैमाने पर उस समाज की बात करती है, उन लोगों की बात करती है जिनसे उन्हें राह मिलती है, जहाँ वे बार-बार कभी भाग के गाजियाबाद आई हैं, कभी वहां जाकर हैदराबाद तेलंगाना के जो एरिया है जहां इन्होंने काम किया है, उन सब के पास जो मुक्ति की तलाश है, जो रिवोल्यूशन की तलाश है, जो बदलाव की तलाश है, वह एक महिला को किन-किन मुकाम तक पहुंचाती है।
धन्यवाद भाषा। और आपने इतनी खूबसूरती से और एक संक्षिप्त रूप में इस किताब का सार हमारे सामने रखा है। मैं आपकी बात में एक दो चीज़ें जोड़ूंगी कि मुझे लगता है कि गीता की किताब जो है वो उसमें ना सिर्फ बंदूक के बारे में बात की गई है, लेकिन बड़े पैमाने पे जो हिंसा होती है, तो हिंसा जो कि हमारी ज़िंदगी में हर वक्त हमारे सामने आती है व्यक्तिगत तौर पे और बड़े पैमाने पे, तो उन्होंने वो भी बहुत अच्छी तरह से और बहुत गहराई से उसको देखा है और उस पर प्रश्न उठाए हैं। तो गीता, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी कि आपने, आपका जो सारा तजुर्बा था, जो सारा एक्सपीरियंस जिस पे आपने ये किताब लिखी है, उसको काफ़ी साल बाद आपने पीछे देख के याद किया और आ, लिखना शुरू किया, और उसमें आपने इस ये प्रश्न उठाया कि एक इंसान जिसको एक तरह से आ, महसूस होता है कि हमारे आसपास इतना अत्याचार है, जो सिस्टम है हमारे ऊपर क्या-क्या चीज़ लाद रहा है और इतनी इनइक्वालिटी है, तो इसका सामना एक इंसान कैसे कर सकता है, किस तरह से movement से जुड़ सकता है, क्या उसमें सीखने में आता है। पर आप जब ये किताब आपने लिखी तो आपकी क्या मोटिवेशन थी? Why did you write this book at the point in your life when you did, when you chose to write it?
Yeah, पहली मेरी रिस्पॉन्स ये होगी कि एक इंसान कभी कुछ नहीं करता है, दूसरों के साथ करता है। सो ये जो काम हमने किया है दूसरों के साथ किया है, ये तो टीम वर्क था। अगर दूसरे लोग ना रहे तो मैं कुछ भी नहीं कर पाती। वो पहली रिस्पॉन्स है। दूसरी रिस्पॉन्स ये है कि हमारे जनरेशन के लोग ज़्यादा तक अपने बारे में नहीं लिखते थे, ये सोचते थे कि अपने बारे में लिखना इट्स चीप। मगर जब मेरे पार्टनर फोर्टी टू इयर्स के पार्टनर मर गए और it was after long illness, it was a very difficult period for me, very difficult, not just lonely, but it was a lot of grief. And I thought uh, uh, one of the things that I can do is by thinking about my happy times. और मेरे लिए जो इब्राहिमपट्टनम में मैं जो काम किया वो मेरे बहुत one of the happiest times in my life. So उसके बारे में मैं लिखना शुरू की एक डेढ़ महीने शायद, फ़र्स्ट ड्राफ्ट डेढ़ महीने में लिख दी और रख दी, मैंने अपने आप लिखी। And I think yes, now I am happier, better, on the road to recovery. So 2017 में लिख के रख दी। फिर 2020 में जब कोविड आया और दो महीने का ऑफिस बंद हो गया, कहीं बाहर नहीं जा सके, कुछ काम नहीं है, तो वो ड्राफ्ट मैंने फिर से ली, ऐसे ही देखेंगे किसमें इसमें कुछ निकलता है, क्योंकि मैं पब्लिशर भी हूँ, मैं नहीं समझती हूँ मैं राइटर हूँ, मैं कभी नहीं समझती हूँ। इवन इंडिया स्टिंकिंग वो लिखना ही था, वो बेजवाड़ा विल्सन से मिलने के बाद, वो आंदोलन को देखने के बाद, I had to write it. So I am not a writer in that sense of the word that I want to write, but I need to write something, then I write. तो ऐसे ली और फिर I did the second draft with so many gaps, so many things, and उसके बाद में थोड़ा शेप होने के बाद I sent it to a friend कि भाई पढ़ो, very critical friend, this is Anand of Navayana, not to publish it, but he, because he is one of the best critics I know. Um, tell me what is in it. And he calls me back the next day or the day after that saying, I'm publishing it. And then it set on a, it, be, it set out to become a book. मगर मैंने लिखा अपने लिए।
इस किताब को पढ़ते हुए जितना गीता वहाँ मौजूद हैं, उसके साथ-साथ गीता का जो पूरा परिवेश है, जो उनके साथ चलने वाले लोग हैं, क्योंकि मुझे ये इसमें ये बहुत अहम चीज़ लगी कि जो लोग आज की पीढ़ी है, नई पीढ़ी जिसने उसको नहीं देखा, इतने किरदार हैं, सारे किरदारों को आज की तारीख में देखिए तो वो उनका भी जिक्र जिस तरह से आया है, तो ऐसा लगता है जैसे कि कहीं ना कहीं इनकी इच्छा है कि वो डॉक्यूमेंटेशन कर रही हैं।
हम्म, हम्म,
तो ये और उसमें आपका जो एक ट्रेड यूनियन एक्टिविज्म वाला है, जो संगम की बात करती है इब्राहिमपट्टनम में जो आपने संगम शुरू किया, तो वो भी मुझे बहुत दिलचस्प लगा कि आपके लिए सबसे खूबसूरत मोमेंट्स जो हैं वो हैं जब आप जनता के बीच में हैं।
हम्म, हम्म। जब मैंने कहा था कि this was the happiest period of my life, इट इज़ बिकॉज़ जनता के बीच में थी, उन्होंने मुझे बहुत कुछ सिखाया, मैं बहुत कुछ सीखी। So time of great learning for me, challenges for me, दूसरों के साथ कैसे काम कर सकते हैं। और जो हम मतलब मिडिल क्लास या डोमिनेंट caste कम्युनिटीज से आते हैं, हमारे बीच में जब हम एक संघ में या किसी में जुड़ जाते हैं, बहुत सारे पर्सनालिटी कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, बहुत सारे। मैं ये नहीं कहती हूँ कि जो गरीब लोग हैं, जो एग्रीकल्चर लेबरर्स हैं, उनमें नहीं होते हैं, मगर उनमें ऐसे टाइप ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स बहुत कम होते हैं। वो कम्युनिटी के बारे में ज़्यादा सोचते हैं कि क्या चीज़ हमें जुड़ती है और कौन सी चीज़ हमें स्प्लिट करती है। And so that there was a lot of learning from there. तो जब आ, हम सीखते हैं तो बहुत खुशी मिलती है। I think we are happiest when we learn so much. So I learned so much from them that I am always grateful for uh, what they gave me.
So so, Geeta, आपने इस वक्त की बात की, इसमें आपकी एक सबसे अहम सीख जो थी वो जाति, caste के बारे में, और कैसे आपने अपने caste प्रिविलेज को, क्योंकि आप ब्राह्मण हैं, उसका सामना किया। क्या सीखा आपने लोगों के साथ, ज़्यादातर दलित लोगों के साथ काम करके, तो उसके बारे में थोड़ा बताएंगे?
हाँ जी, जब मैं यहाँ इब्राहिमपट्टनम आई, लेफ्ट बैकग्राउंड से आई, एमएल बैकग्राउंड से, जहाँ पर हम जाति को रिकग्नाइज करते हैं कि ऐसी चीज़ है, मगर उसकी इम्पोर्टेंस नहीं जानते हैं, उसके डायमेंशंस नहीं जानते हैं, उसके डेली लाइफ में कैसे होते हैं वो हम नहीं जानते हैं। तो वैसे अंबेडकर की लाइफ हिस्ट्री हमने छापी थी 1982, सो ब्रॉडली एक शेल ऑफ एन अंडरस्टैंडिंग है, अंडरस्टैंडिंग नहीं है मगर ऊपर ऊपर के जो शेल है, political correctness I would place it. दूसरे लोग समझते हैं कि इम्पोर्टेंट है, इसलिए हमें भी इसे इम्पोर्टेंट समझना चाहिए, मैं समझती हूँ। सो, जब मैं इब्राहिमपट्टनम गई, आ, मैंने ये देखा कि जो मादिगाज हैं वहाँ तेलंगाना में जो शेड्यूल caste हैं, मादिगाज ज़्यादा तक हैं, मे बी अबाउट 80%, मालाज बहुत कम हैं। तो जब मेन
ये माला मादिगा इसी तरह से जैसे उत्तर भारत में चमार और सफाई कर्मचारी, तकरीबन वही है जी।
हाँ, चम, या हाँ, वे, हाँ, और या तो महार और मांग जैसे महाराष्ट्र में, या हाँ, मा, मादिगाज जो है ज़्यादा चप्पल सीते हैं और मालाज जो है एग्रीकल्चर के काम पे हैं।
महार और मांग महाराष्ट्र में है जी।
तो जब मेन विलेज में मीटिंग होता था, इन लोग बाहर बाहर खड़े रहते और इन लोग बात नहीं करते हैं। और जो ज़्यादातर काम पे एग्रीकल्चर लेबर पे जुड़े हुए लोग पूरे इन्हीं लोग हैं, 90% ऑफ द एग्रीकल्चर लेबर इन्हीं हैं, बाकी के सब लोग दूसरे दूसरे छोटे छोटे ऑक्यूपेशंस में रहते हैं। तो मैंने सोचा ये मतलब अगर इन लोग मीटिंग में नहीं बैठे, इन लोग बात नहीं करें तो क्या फ़ायदा। तो मादिगा उनके हैमलेट्स बाहर रहते हैं, गांव के बाहर रहते हैं, तो वहाँ मीटिंग करने के लिए मैंने मन शुरू किया। तब वहाँ के जो लोकल कम्युनिस्ट पार्टी सीपीएम के लोग थे, उन लोगों ने कहा ये बहुत अजीब चीज़ है, ये आप स्प्लिट कर रहे हैं, आप बाहर क्यों रखते हैं, आप <coughs> यहाँ रखना चाहिए। तो मेरी रिप्लाई ये थी कि जब उन लोग नहीं आते हैं मीटिंग के लिए तो हमें वहाँ जाना है। ये भी अंबेडकर फिलोसफी नहीं है, ये जस्ट प्रैक्टिकल फिलोसफी है, practical how to get things done. बाद में जब उनके साथ जब काम करना शुरू किया और उनके जो जब उन लोग बताते थे कि हमारा गांव के साथ ऐसा रिश्ता है, गांव में ऐसा होता है, हमें ऐसा देखते हैं, हम ऐसा देखते हैं, तो पूरा जो caste का जो रैमिफिकेशंस है गांव में मुझे एवरी डे या दिखने लगा।
दिखने लगा। हाँ।
And then I said, oh my, this is this is what is Ambedkarite philosophy is all about. And it's not just about suffering, it's not about हम अनटचेबल हैं, हम ऐसे हैं, उन लोग ऐसे नहीं देखते हैं। uh, उन लोग का एकदम से how to face it all, इनके पूरे एफर्ट्स या इनके डेली लाइफ में how to face this, not you know we are victims, हम समझते हैं वो विक्टिम्स है, वो विक्टिम्स बिल्कुल नहीं है। डेली लाइफ में कैसे इसको चैलेंज करना है, कैसे बढ़ाना है, कैसे अपने बच्चों को सामने लाना है, ये देखते हैं। So that spirit of resistance, that is I thought Ambedkarite philosophy, to be able to understand the system. And उसके बाद में मैं अंबेडकर को पढ़ी, नॉट बिफोर.
गीता, इसके साथ दो मेरे जुड़े हुए प्रश्न हैं। एक कि जब आपको समझ आने लगा कि जिस नज़रिए से ऊंची जाति के लोग समझ नीची जाति, मैं ऐसे कह रही हूँ, जिनको देखते हैं, वो सच्चाई नहीं है, क्योंकि वो लोग अपने आप को दूसरी तरह से देखते हैं, हाँ, उनकी उनकी स्ट्रगल जो है वो कोई और है। तो जब आपको ये समझ आने लगा तो आपने अपने आप को उस दरार में समझ लीजिए या उस बीच में कैसे पाया दोनों तरफ नेगोशिएट करने के लिए कि ये बातचीत जो होनी है वो जारी रहे। एक ये, दूसरा आप किताब में इसका जिक्र करती हैं कि आप जातिवाद में आपको पितृसत्ता का, पेट्रियार्की के साथ कोई एनकाउंटर हुआ और क्या समझ आपकी उसमें कैसे बढ़ी, क्योंकि आप वो भी बताती हैं कि आपकी समझ उसमें भी थोड़ी गहराई से आप समझ पाए उसको।
ये जो आपके पहले प्रश्न है, मैंने वो मिलाने की एफर्ट की बिल्कुल नहीं की। जब मैंने समझ गया कि मादि मादिगा उन मादिगा लोग के साथ काम करना है, दूसरे लोगों को बिल्कुल I took them out of my universe.
नकार दिया।
I said this is my universe, इनके साथ काम करूँगी, इनके इनकी आँखों से देखूँगी और इनके आँखों के सब, इनके आँखों से जब देखती हूँ, अगर दूसरे लोग आए तो फिर जब कैसा करना जब सोचेंगे। So after that clarity, I had clarity, I didn't have to worry. अगर कोई पूछा कि आपका, आप क्यों ऐसा करते हैं, आपकी क्या caste है, तो मैं कहती थी मैं डक्कली हूँ। डक्कली ऐसा caste है जो मादिगा से भी नीचे है। इन उनको इन इनके घर में इनको खाना नहीं देते हैं, तो मैं डक्कली हूँ इसलिए इनके साथ मैं जाती हूँ। तो जब इश्यूज शुरू इश्यूज शुरू हुए, स्ट्रगल शुरू हुए, फिर दूसरे लोग भी तो, क्योंकि क्लास के वजह से कोई और भी एग्रीकल्चर लेबर है, कोई दूसरे कम्युनिटी के आदमी भी लेबरर है, तो वो जब वो आदमी वो वो औरत लोग जब हमें हमारा साथ मिले तो हमने कहा कि आप हमारे यहाँ बैठना है, हमारे घर में ही खाना खाना है, हमारे साथ जाना है, हम आपके यहाँ नहीं आएंगे क्योंकि आप आने नहीं देंगे। तो हमारे यहाँ अगर आपने खाया तो आपका जाति चले जाएगा, because then your people will say अरे आप मादिगा के घर में खा लिए, तो पहले आप फेस करो, then we will come and sit and eat in your place. तो ऐसे टाइप ऑफ स्ट्रगल्स जब हुए, and I saw it was easy, दूसरे लोग आने लगे। पहले पहले मीटिंग्स में कहीं और बाहर हमारे कम्युनिटी लंचेस होते, कहीं मीटिंग होती तो एक जगह में पकाते हैं, तो ये जो दूसरे क, क, जात के लोग हैं वो मीटिंग को आते थे मगर खाने के लिए अलग से अलग कहीं चले जाते थे। फिर मीटिंग के बाद, खाने के बाद हम बुलाते थे, कहाँ गए खाने के लिए, किसके घर में खाए, क्यों खाए। तो ऐसे पूछने से the barrier started melting. And then once I think जब मिलके खाना शुरू किए, after that there was much more of लेन देन। जो हमारे मादिगा कार्यकर्ता है, अगर किसी गांव में गए और वहाँ मादिगा लोग नहीं थे, किसी और के घर में आसानी से खाना खिलाते थे। That eating barrier was broken once and for all. And after the eating barrier was broken, बाकी सब चीज़ काफ़ी आसान थी, क्योंकि मैं समझती हूँ कोई बैरियर हो तो लोग समझते हैं, वो ट्रेडिशन की वजह से समझते हैं, अगर ये टूट गया तो क्या होगा, the world will break, universe will break हो।
कोहराम हो जाएगा।
एंड वंस दे सॉ कि सा, साथ में अगर खाना खाए कुछ हुआ नहीं, after that the other barriers were easier. The world didn't break, the world actually came closer to them. And so that way the other community started coming to us. The Madigas उन लोग सेंटर थे, उन्हीं लोग सेंटर थे, हमेशा सेंटर थे, बट साथ साथ में सब लोग, इवन रेड्डीज जो वहाँ पर रूलिंग कम्युनिटी है, उन लोग भी हमारे साथ, उनमें से जो पुअर एग्रीकल्चर लेबरर्स पेजेंट्स हैं, उन लोग भी साथ आने लगे। So that is one way in which the caste universe was getting thing. आपने दूसरा पेट्रियार्की के बारे में पूछा, वो तो बहुत प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन था, क्योंकि मैं देख रही थी कि मारते थे औरतों को, क्योंकि वो रात में चिल्लाती है, वो पी के आके मार रहा है। तो मैं बाहर भाग जाती थी, भाग जाती थी और रोकने के लिए देखती थी और कुछ उस टाइम पे रात में करना बहुत मुश्किल है। तो दिन में मैं ये I used to raise this question बार बार। तो हमारे में जो औरत थे उन लोग कहते थे कि आप हैव पेशेंस, ठहरो आप, इतने जल्दी मत करना। मैं बाकी सब भूल जाती थी, ये पहले सॉल्व करो, कल रात में इस, इन्होंने मारा, मैंने देखा, मैंने सुना, तो उसको सॉल्व करो।
क्यों मारा? हम्म।
तो उन, उन लोग हमेशा patience, you have patience, you have patience. और जो उनके पंचायत थे उसमें औरत नहीं बैठते थे, मतलब बैठते थे मगर पंच में नहीं थे, पंच में पूरे मर्द थे।
मर्द थे।
तो ये भी क्या, मैं बहुत लड़ती थी, हमेशा मुझे कहते थे आप चुप बैठो, आप दो दिन के लिए चुप बैठो, तीन दिन के लिए चुप बैठो, पेशेंस रखो, पेशेंस रखो। They always advise me patience and I think it was right, क्योंकि I was trying to push something and slowly things came. आए औरत, औरत लोग भी पंच में बैठे दो साल के बाद, और जो ये वाइफ बीटिंग के जो इंसिडेंट्स है वो भी मतलब पंच में आने लगे। And there was slowly some kind of change. There was a slow change. So I think in these kind of attitudinal changes that we want to bring, one is um, uh, गरीब लोगों में आसान है. Patriarchy is easier to fight because women are also very vocal. जब वो मारता है वो चुप नहीं बैठती, वो बाहर आती चिल्ला के abuses, she hurls, you know, गालीज and she comes out.
जम की गाली सुनाती है।
हाँ, और फिर दूसरी चीज़ ये है, उनके गांव में से लोग आते हैं पंचायत करने के लिए, उनके जो भाइयाँ हैं, father mother, they all come in a tractor, पचास लोग आते हैं। जब वो इस गांव आते हैं पंचायत करें, मैं वहां पर बोल बैठती हूँ, देखो तुम्हारी बेटी को मारा, तो देर पूरे पचास लोग ट्रैक्टर में आते हैं। इस गांव के लोग उनको खाना पिलाना है उनको, और पिलाना भी है, तो तीन दिन अगर बैठे तो उनको बहुत खर्चा होती है। So with that kind of dynamics, that means she has a protection of her clan. आ, आप ये देखो दूसरे मिडिल क्लास या दूसरे कम्युनिटीज़ के लोग में ये घर के अंदर रह जाती है ऐसी चीज़, डोमेस्टिक वायलेंस जो है घर के अंदर, और बोलते हैं मत बात
जी, जी।
चार दीवारी से बाहर नहीं जाना चाहिए।
करना या फैमिली शेम, फैमिली प्रेस्टीज। ये इनके मादिगा में ऐसा है कि family prestige, nobody is bothered, no, there is no such thing as family prestige, it is a clan prestige. हमारी बेटी को उन्होंने मारा है, और आ, ये देखते हैं अगर हमने, अगर कुछ बड़ा बनने वाला है तो बड़ा बनाएंगे, अगर कुछ बनने वाला नहीं है तो चुप बैठेंगे। That is a thing, strategic.
Strategic.
So when they advised patience, मैं अब hindsight I I think because I was always upset, ऐसे कुछ हुआ तो मुझे बहुत दुख होती थी। अगर रेड्डी के रेड्डी के घर में भी डॉटर इन लॉ को अगर सताए थे, एक इंसिडेंट हुआ जब वो she fell she committed suicide jumping to a well she was raped by a father in law तो मैंने कहा अभी जाना है उस गांव को। सो, इन्होंने कहा कि देखो जब हम जाएंगे वो औरत और मर्द रेड्डीज के सब यूनाइट होंगे हमारे को मारेंगे। This is not something in which we can do anything so which means the focus was on क्या कर सकते हैं what we can do and slowly work on what we can't do. So I thought which is a very good uh, strategy. और ज़्यादा तक जब women से लीडर्स आए हैं movement में उन लोग ही लीडर्स बने लास्ट तक तो फिर उनका प्रेस्टीज और उनका जो their say in the work became more.
जी।
आपको अपने परिवार से भी काफ़ी दुख है, काफ़ी चोट लगी जिस तरह से परिवार ने आपके साथ डील किया।
Hmm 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 hmm
लेकिन जब आप किताब लिखने पे आए तो पीछे देख के आपकी बहनों के साथ आपके रिश्ते थोड़े सुधर गए, है ना?
hmm hmm hmm
और जिस बात की आप ज़िक्र करती हैं किताब में और जिससे आप किताब का अंत करते हैं कि प्यार, लव, मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग, वो उस रिश्ते में वापस आ गया।
hmm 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 hmm
नारीवादी रिश्तों में
वो प्यार क्यों नहीं?
थोड़ा मुश्किल रहा, उस उसके बारे में।
हाँ आई थिंक काफ़ी सारे चीज़ों इसमें जुड़े हुए हैं। एक है कि शायद as women we are coming out into public spaces, there is some amount of competition. We are competitors in a public space. Yes, that may be one reason. The second reason is that हम फैमिली के साथ जुड़े हैं मगर फैमिली के साथ सेपरेट हैं because we don't share their ideas, aspirations, nothing. But in the feminist world, we share so much and we have reinvented ourselves as new human beings. And so when there is uh, hurt from that side, it's something which can't be understood. She's like me. She's like me. I could be her. We are, you know, same. So how could this happen to me? I think that's one lack of reasoning, lack of understanding. And the third thing is, I think, family में जो अगर ये हुआ, everybody encourages us कि आप ना मिलो, आप बहन से मिलो, बहन से बात करो। Everybody wants family to be together
टुगेदर
सही बात।
क्योंकि this is a patriarchal society, they want family structure to remain to support patriarchy.
बचा रहे, बचा भी रहे।
हाँ, या हाँ, बट जो फेमिनिस्ट फ्रेंडशिप्स हैं वो डेंजरस हैं, वो दिखता है सोसाइटी को डेंजरस है, ये औरतों मिलके क्या क्या बोलते हैं, क्या क्या करते हैं नहीं मालूम।
वो इन्वेस्टमेंट होती है कि फैमिली स्ट्रक्चर को हाँ।
So they don't want to support feminist friendships.
So there is no effort in a larger way to mediate or to bring people together. I think
मतलब उनको जोड़ने के लिए कोई शक्ति नहीं काम कर रही है।
हाँ हाँ।
लेकिन नारीवाद तो है ना, नारीवाद क्यों नहीं?
But ideology is only as ideology does. आप आइडियोलॉजी रह के आप रूम में रह से क्या फ़ायदा? Ideology is what you practice on a daily basis. Daily basis में करो, डेली बेसिस में जो इश्यूज है उसको रिजॉल्व करो, डेली बेसिस में सो जो डिक्टेटोरियल फंक्शनिंग है, अथॉरिटेरियनिज्म है आइडियोलॉजी में, उसको रिजॉल्व करो, सामने लाओ, डिस्कस करो। जो आप डिस्कस नहीं करेंगे तो इश्यूज कैसे रिजॉल्व होंगे? ओपनली होना चाहिए ना डिस्कशन।
मुझे लगता है कि आपकी किताब इस बारे में कई जो सवाल हैं, चाहे वो वामपंथी आंदोलन से जुड़े हुए सवाल हों, चाहे वो अम्बेडकराइट आंदोलन से जुड़े हुए सवाल हों, नारीवादी आंदोलन से जुड़े हुए सवाल हों, उनकी ओर कई दरवाजे वो खोलती है, कई सवालों के साथ टकराती है। और शायद इसीलिए यह किताब मुझे लगता है उर्वशी जी कि बहुत अहम है और इसका पढ़ा जाना, इस पे चर्चा होना और थोड़ा एक डायलॉग का भी एक रास्ता खुले तमाम दलों में, क्योंकि निश्चित तौर पे जो औजार हैं आज के दौर में नफरत से टकराने के, मनुवाद जो हमारी ज़िंदगी पे हावी हो रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन पे हावी हो रहा है, इससे लड़ने के लिए तो हमें औजार विचार के ही स्थान पे मिल सकते हैं।
बहुत ज़रूरी है।
बहुत बहुत शुक्रिया उर्वशी और गीता आपका। एक बात बिल्कुल साफ है कि किताबें बहुत अहम हैं, किताबें ज़िंदगियों को बदलती हैं, ज़िंदगियों के बारे में बताती हैं। वैसे ही आपकी ये जो किताब है, ये मुझे लगता है कि बहुत से ऐसे अहम सवाल खोलती है, ऐसे अलग-अलग चश्मों के साथ सवाल खोलती है, जिनके बारे में अक्सर इन आंदोलनों में नारीवादी आख्यान या नारीवादी पाठ नहीं हुआ। आपकी यह किताब मार्क्सवाद, लेनिनवाद, ML movement, Naxal movement, Ambedkar movement, नारीवादी movement, तमाम जो आंदोलन हैं, इनके जो अंतर संबंध हैं, इनकी जो दिक्कतें आपको महसूस हुई, उसके साथ साथ समाज जो उस 30 साल में बदला, सवाल उठाए, उसका एक दस्तावेज है। तो मुझे लगता है कि आपकी किताब का दूर तक जाना बहुत ज़रूरी है, अलग-अलग ढंग से इसका पाठ होना, इस पर बात होना बहुत ज़रूरी है। इस किताब के लिए आपको बहुत शुक्रिया, बधाई। आप दोनों NewsClick में आए और हमने बात की, शुक्रिया आप लोगों का।
शुक्रिया, शुक्रिया भाषा।